मुरेल मछली को दूसरे मछली के साथ पालन किया जा सकता है? मुरेल मछली का सबसे सस्ता खाना कौन सा है? मुरेल मछली कितने दिनों में बड़ी होती है? इन सभी इंपॉर्टेंट सवाल का जवाब मैं आपको देने वाला हूं। हे हेलो किसान भाइयों, मैं हूं आपका मछली वाला भैया UNMESH DAHARIYA, fisheries graduate entrepreneur, और आप देख रहे हैं OSCAR fisheries. किसान भाइयों, मुरेल मछली है उसको आप तीन इंपॉर्टेंट मछलियों के साथ पालन कर सकते हो। पहला आपकी पाकू, जिसको पापदा कहा जाता है, उसके अलावा आप उसके साथ चीतल मछली और लास्ट में मांगुर मछली, इन तीनों मछलियों के साथ आप पाल सकते हो। साथ में थोड़ा बहुत एमसी मछली को भी आप मुरेल मछली के साथ डाल सकते हो। दूसरा पॉइंट ये था कि मुरेल मछली को दोस्तों उसका सबसे सस्ता तरीका क्या है उसका खाना तैयार करने का, क्या उसका घर पर ही हम लोग खाना बना सकते हैं? जी बिल्कुल बना सकते हैं। आज का वीडियो इसी पर है कि मुरेल मछली का खाना आप घर पर कैसे तैयार कर सकते हो। आपको मैं तीन समझ लीजिए चार एक बोनस तरीका है उसको मैं आपको बताऊंगा। मुरेल मछली के फीडिंग के आ, खाना तैयार करने के तरीके को मैं बताने से पहले मैं आपको मुरेल मछली के तीन इंपॉर्टेंट गुण को बता देता हूं। पहला पहला गुण है दोस्तों, मुरेल मछली आपके वातावरण से भी एयर को, ऑक्सीजन को लेती है। इस वजह से आपको मुरेल मछली के लिए ऑक्सीजन लेवल को चेक करने के लिए और उसके बारे में चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मुरेल मछली का एक डिसएडवांटेज भी है कि मुरेल मछली अपने साथी को ही खा जाती है अगर उसको भूख लगे तब। तो आपको मुरेल मछली को खाना है वो टाइम पर देना बहुत आवश्यक है। इसके अलावा मुरेल मछली दोस्तों आप दूसरे मछलियों के साथ उसको पालन कर सकते हो और इसका मार्केट वैल्यू बहुत हाई है। मिनिमम किसी भी क्षेत्र में आप चले जाइए 300 से 400 रुपये आपको मिनिमम इसका प्राइस है वो मिल जाता है। अब बात करते हैं मुरेल मछली का सबसे बेहतरीन फीडिंग तैयार करने का तरीका क्या है। सबसे पहला आपको टाइप बताता हूं दोस्तों, वो है आपका ट्रैश फिश, जिसको हम लोग वेस्टेज फीड भी फिश भी बोलते हैं। ट्रैश फिश वो है दोस्तों जिसकी जिन मछलियों का साइज है वो मिनिमम 10 से 20 ग्राम तक जाती है, उससे ज़्यादा बड़ी नहीं होती। आपने तालाब में देखा ही होगा कि आप जो मछलियाँ डालते हो उसके साथ साथ छोटी छोटी मछलियाँ भी निकलती हैं, उनको हम लोग ट्रैश फिश बोलते हैं, जिसमें तीन चार इंपॉर्टेंट मछलियाँ आती है। पोंगटियस हो गया जिसको हम लोग छत्तीसगढ़ी में कोतरी बोलते हैं, एम्बेसियस, कॉलिजा, तो ये तीन चार इंपॉर्टेंट ट्रैश फिश हैं जिनको आपके फोटो में आपको पीछे आपको लगा दूंगा ट्रैश फिश मछलियों का, आपको शायद इसको देख के समझ में आ जाए। तो इन ट्रैश फिश को दोस्तों आपको पकड़ना है, क्योंकि इन मछलियों का कोई प्राइस नहीं होता, इसको लो वैल्यू फिश भी बोलते हैं। तो उसको आपको पकड़ करके उसको सुखाना है और उसका पाउडर फॉर्म बना करके आप राइस ब्रांड के साथ मिक्स करिए। कितने रेशो में? थ्री रेस टू वन में, मतलब थ्री पार्ट आपके इन ट्रैश फिशेस का होगा और वन पार्ट आपके राइस ब्रांड का होना चाहिए। तो इन दोनों को मिक्स करिए। इनिशियल लेवल में आपको eight raise to one maintain करना है, मतलब एट पार्ट अस्सी प्रतिशत आपका ट्रैश फिश का पार्ट होना चाहिए और वन परसेंट आपका सॉरी हाँ वन परसेंट आपका राइस ब्रान का होना चाहिए। दोनों को मिक्स करना है और उसका एक डफ तैयार करके, लोना तैयार करके आपको तालाब में डाल देना है। दूसरे प्रकार का फ़ीड आप खिला सकते हो दोस्तों, पोल्ट्री का वेस्टेज। आपने देखा होगा पोल्ट्री जो फार्म होता है वहां पर जो चिकन हो गया या फिर गोट हो गया, उसका मांस को कटिंग करने के पश्चात उसका जो इंटेस्टाइन होता है, आंत हो गया, उसका लिवर हो गया, इसको दोस्तों बहुत जगह है बहुत कम प्राइस में जो फार्मर चाहते हैं उनको लोग दे देते हैं, फुकट में भी दे देते हैं। तो आपको सबसे पहला काम करना है, आपके आसपास के जो भी पोल्ट्री का फार्म होगा या फिर जहां पर पोल्ट्री या फिर गोट कटते होंगे, बिकता होगा, जो मार्केट होगा, वहां से आपको उसके इंटेस्टाइन, लीवर उसको ले करके दोस्तों आपको उसको अच्छे से साफ करना है। पहला काम साफ करना है आपको, उसमें सॉल्ट डाल करके, या फिर आप जो पानी होता है ना उसको बॉईल कर लीजिए, उसमें सॉल्ट डाल करके थोड़ा सा उस मीट को भी उबाल लीजिए, क्योंकि आपकी मुरेल मछली को जितना अच्छा खाना दोगे, उबाल करके दोगे तो उसके लिए और ज़्यादा बेहतर होगा। अगर उसको ऐसे ही डालोगे तो उसमें थोड़ा वाटर के पोल्यूशन होने के चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। तो आपको मीट को लेना है, उसको सॉल्टेड वाटर में उबालना है और उसको अच्छे से धो करके चॉप कर लीजिए, छोटे छोटे पार्ट में चॉप कर लीजिए और उसको फिर अपने तालाब में डाल दीजिए। बहुत ही आसानी से मिल जाता है और बहुत कम प्राइस में भी फार्मर हैं जो पोल्ट्री के वेस्टेज है उसको मिल जाता है उनको, तो आप अच्छे से उसको उपयोग कर सकते हो। तरीका दोस्तों, ये डाटा मैंने उठाया है आपके यू जो गूगल पर आर्टिकल्स होते हैं, बहुत सारे रिसर्च पेपर होते हैं, तो उसका मैं एक आर्टिकल्स मैं आपको बताऊंगा। उसमें मैं तीन चार इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स को मिला करके मुरेल मछली का खाना तैयार किया गया है। ये डाटा चाइना और ताइवान में बहुतायत से फॉलो किया जाता है। इंडिया में अभी इसका प्रचलन नहीं है। लोगों को मैं ये बोलूंगा कि आप मीट के साथ राइस ब्रान खिलाओ, सनफ्लावर केक खिलाओ, तो लोग शौक में चौंक जाते हैं कि यार मुरेल मछली तो मांसाहारी मछली है, वो कैसे इन सबको खा सकती है। भैया अभी इंडिया में ये सब ट्रेंड में नहीं है, मुरेल मछली पालन अभी नया नया ही स्टैब्लिश हुआ है, तो ये तरीका विदेश में बहुत ज़्यादा फॉलो किया जाता है। तो इसके लिए मैं आपको छह इंग्रेडिएंट्स बताऊंगा, इनका परसेंटेज भी मैं बताऊंगा आपको। सबसे पहला आता है फिश मील पचपन percent, soya flour twenty percent, wheat flour ten percent, corn flour seven percent, sunflower oil three percent, cod liver oil three percent, C M C point five percent और विटामिन मिनरल मिक्सचर डेढ़ परसेंट। सभी इंग्रेडिएंट्स को दोस्तों इस परसेंटेज में आपको मिक्स करना है और इसका डफ तैयार करना है और फिर मुरेल मछली को आप इसको फीड करा सकते हो। बहुत सारे किसान भाई आप इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए, ये तरीका ऑथेंटिक है। इंडिया में भले ही इसको फॉलो नहीं किया जाता तो विदेश में इसको अच्छे से फॉलो किया जाता है और ये सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत ही सस्ते प्राइस में आपके फार्म पर या फिर आसपास के मार्केट में अवेलेबल होती है। और चौथा हमारा तरीका है दोस्तों पेलेटेड फीड। जो कंपनी वाली फीड होती है उससे बेस्ट फीड आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये आपके बड़े-बड़े कंपनियों में तैयार किया जाता है, जहां पर फीड फॉर्मुलेशन जो मेथड होता है फीड फॉर्मुलेशन का, उसका उपयोग करके कितने कौन से इंग्रेडिएंट्स को कितने अमाउंट में मिलाना चाहिए, इसका पूरा कैलकुलेशन करके लोग वहां पर मशीन के थ्रू फीड तैयार करते हैं। तो कंपनी वाले फीड जिसमें मिनिमम 40 टू 42 प्रतिशत का फीड प्रोटीन परसेंटेज होगा, उसी फीड को आपको उपयोग करना है।
आपके जब मछलियां दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, जब एक से 50 ग्राम के बीच में होता है तो हम उसको दो एम एम का फीड खिलाते हैं, बहुत जगह वन एम एम का भी फीड खिलाते हैं। और 50 से 100 ग्राम के बीच होगा तो आपका तीन एम एम का फीड खिलाइए, और 100 से ज़्यादा हुआ तो आपको चार एम एम का फीड खिलाना है। प्रोटीन परसेंटेज आपको 40 से 42% के बीच रखना है। अब बात करते हैं हमारे मेन फैक्टर की कि कितने प्रतिशत बॉडी वेट के हिसाब से आप फिट कराएंगे। सबसे पहले दोस्तों वन एक ग्राम से 100 ग्राम के बीच में हम मछली को सात प्रतिशत बॉडी वेट के हिसाब से खिलाते हैं, क्योंकि आपकी मुरेल मछली को प्रोटीन की रिक्वायरमेंट और मीट की रिक्वायरमेंट थोड़ी सी ज़्यादा होती है। इस वजह से हम लोग उसका बॉडी वेट के हिसाब से जो खाना है उसको थोड़ा सा ज़्यादा हम लोग खिलाते हैं। आपकी मुरेल मछलियाँ हंड्रेड ग्राम से एबव हो जाएं तब उसको आप छः प्रतिशत बॉडी वेट के हिसाब से आप खिला सकते हो। मुरेल मछली में दोस्तों एक मुरेल मछली को दोस्तों जब भी आप खाना खिलाइए उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए, ताकि उनका जो फीड का जो कंजप्शन है वो बढ़िया से हो सके, फीड एफसीआर आपका कम मिले आपको, और जितना भी फीड आपको खिला रहे हैं उसका वेस्टेज कम से कम हो, ताकि वाटर पैरामीटर्स अच्छे से मेंटेन रहे। और मुरेल मछली है दोस्तों आपकी आठ महीनों में ही दोस्तों पाँच से साढ़े पाँच सौ ग्राम साइज तक ये पहुंच जाती है, बशर्ते आपको फीडिंग परसेंटेज, प्रोटीन लेवल को और फीडिंग इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मेंटेन करके रखना है और सही इंग्रेडिएंट्स मछली को खिलाना है। तो किसान भाइयों ये रहा आज का वीडियो मुरेल मछली के बारे में। इससे अलावा अगर आपके मन में कुछ भी डाउट हो उसके नीचे कमेंट करिए, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता है अगले वीडियो में किसान भाइयों, तब तक के लिए बड़ों का सम्मान करिए, छोटों को प्यार करिए और खुद का ढेर सारा ख्याल रखिए। Thank you, thanks for watching.